हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का दिल से स्वागत है मेरे किचन मेनू एंड मी में। आज हम बनाएंगे ऐसी रेसिपी जो आपको गर्मी में भी एकदम ठंडा ठंडा कर दे। आज हम बनाएंगे कोल्ड कोको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एक लीटर फुल फैट दूध लिया है मैंने। इसे हम गर्म करने के लिए रख देंगे। अब हमें एक घोल तैयार करना है। इसके लिए मैंने एक बाउल में आधा कप दूध लिया है। ये दूध मैंने ठंडा लिया है। अब हम इसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे। फिर हम इसके बाद दो बड़े चम्मच वनीला कस्टर्ड पाउडर के डालेंगे। फिर हम चार बड़े चम्मच कोको पाउडर डालेंगे। ये कोको पाउडर कड़वा है, यानी कि ये स्वीटन नहीं है। फिर हम इसे अच्छे से मिलाएंगे। हमें इसमें लम्स नहीं आने देने हैं। हम एक ही डायरेक्शन में इसे अच्छे से फेंट लेंगे। आप देख सकते हैं ये गोल रेडी हो गया है। अब जो दूध हमने गर्म करने के लिए रखा था, हम उसमें आधा कप जितना चीनी डाल देंगे। फिर हम इसे अच्छे से मिलाएंगे। अब अच्छे से मिलाने के बाद हमने जो घोल बनाया था, ये हम इसके अंदर डाल देंगे। ये हमें एक ही डायरेक्शन में एकदम जल्दी जल्दी ये फेंटना है, क्योंकि इसमें एक भी लम्स ना हो। अच्छे से फेंटने के बाद हम इसमें उबाल आने देंगे। आप देख सकते हैं ये कितना गाढ़ा हो गया है। अब हम इसकी फ्लेम थोड़ी सी स्लो कर देंगे। अब हम इसमें दो चम्मच डार्क चॉकलेट डालेंगे। जैसे जैसे ये उबलता जाएगा, ये गाढ़ा होता जाएगा। हम इसे अच्छे से हिलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं कि ये कितना गाढ़ा हो गया है। अब हम इस गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। अब हमें इसे छानना है। इसके लिए मैंने एक बर्तन लिया है, उसमें हम ये कोको डाल देंगे और छन्नी से अच्छे से उसको छान लेंगे और हम इसे साइड में रख देंगे। ये कोको अभी काफ़ी गर्म है। अभी इसे हमें रूम टेम्परेचर पे लाना होगा। इसके बाद हम इसे फ्रिज में रखेंगे। ये ठंडा होने में लगभग सात से आठ घंटे लग जाएंगे। तो देखिए हमारा कोको रेडी हो गया है। तो चलिए अब हम इसको सर्व करते हैं। आप भी इसे घर पे एक बार ज़रूर बनाइए और मुझे बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और मेरी चैनल मेनू एंड मी को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।